नमस्कार स्वागत आपका कभीर नीज में मैं हूँ प्राची भटनागर देश में बढ़ रहे करोना प्रभाव के बीच केंद्र सरकार ने अनलोक टू को लेकर दिशा निर्देश जारी किये है सरकार की तरफ से जारी नई गाइडलाइन्स के अनुसार कंटेन्मेंट जोन से बहार और ज्यादा गतिविदियों को खोलने की इजाज़त दी गई है नई गाइडलाइन्स में नाइट कर्फ्यू में थोड़ी धील दी गई है और इसे रात दस बजे से सुबह पांच बजे तक कर दिया गया है वहीं दुकान पर अब सोशल डिस्टंसिंग का पालन करते हुए एक साथ पांच लोग खड़े हो सकते हैं इसके साथ साथ अनलोग के दूसरे चरण में भी अंतर राश्ट्य उडान, मेट्रो, स्कूल, कॉलेज, राजनेतिक, शैक्षिरिंग, सांस्कृतिक, धार्मिक, खेल कुछ संबंदी आयोजनों और अन्य बड़े जमावडों वाले कारकरम पर रोक रहेगी बता दे कि अनलोग 1 तीस जून को समाप्त हो रहा है और एक जुलाई से अनलोग का दूसरा चरण शुरू होगा आईए जानते हैं कि इन फेज में किन किन चीजों को इजाज़त मिलेगी और किस पर पाबंदी जारी रहेगी रात की कर्फ्यू का समय अब रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू के दौरान केवल जरूरी सेवाएं को इजाज़त मिलेगी स्कूल कॉलेज 31 जुलाई तक बंद रहेंगे ऑनलाइन और दुरस शिक्षा की अनुमती होगी और उन्हें बढ़ावत दिया जाएगा दुकानों में अब 5 से जादा लोग आ सकते हैं लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखना होगा केंद्र और राज सरकारों के ट्रेनिंग इंस्टिट्यूट 15 जुलाई से खुलेंगे राजनीतिक, शैक्षिनिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, खेलकूच समंदी आयोजन और अन्न बड़े जमावणों पर रोग जारी रहेगी अंतर राज्ट्य हवाई यात्रा, मेट्रो, रेल, सिनेमा, घर, जिम, बार, बंद रहेंगे घरेलू उडानों और यात्री ट्रेन सेवाओं को अनलॉक टू के चरण बंद तरीके से बढ़ाया जाएगा वंदे भारत मिशन के तहट सीमित तरीके से यात्रियों की अंतर राज्ट्य हवाई यात्रा की अनुमती दी गई है